मैं Dr Lalit Kumar Gangele अपने चैनल के एक और वीडियो में आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और दोस्तों, ये जो वीडियो है ये है how to study materia medica, जो एक प्लेलिस्ट बना रहा हूं मैं, ये उसी का पार्ट है। इसका जो पहला पार्ट है वो ऑलरेडी मैं बना चुका हूं, जो कि मैंने पारुल मेहता जी के शायद रिक्वेस्ट के ऊपर उनने मुझसे एलेंस की नोट के कठिन होने को लेकर के कुछ सवाल करे थे और उन सवालों के जवाब में मैंने उनको materia medica पढ़ने का तरीका बताने के लिए पहला वीडियो बना चुका हूँ। तो उसका जो लिंक, लिंक है ऊपर कार्ड में, उसका डिस्क्रिप्शन आपको लिंक का मिल जाएगा, वो लिंक पे आप जाइए और उस वीडियो को पहले देखिए। और मैंने उस वीडियो में कहा था कि देखिए, materia medica को पढ़ना एक बहुत ही ज़्यादा कठिन काम होता है। आप एक बात बताइए ना कि हम में से हर कोई B H M S student साढ़े पाँच साल पढ़ के बी एच एम एस निकलता है, तो जब हम साढ़े पाँच साल में उस चीज़ को नहीं समझ पाते, पूरे साढ़े पाँच साल की मेहनत के बाद भी हम materia medica के सार को नहीं समझ पाते, तो आप समझ सकते हैं, कॉमन सेंस है कि भाई एक या दो वीडियो में मैं कैसे आपको बता दूंगा कि भाई materia medica को पढ़ने का सही तरीका क्या है। तो उस वीडियो में जो जिसकी मैं बात कर रहा हूँ, उस वीडियो के अंदर मैंने एक जनरल एक, एक मतलब अपने सारे पॉइंट्स रखे थे कि materia medica को पढ़ने का तरीका क्या है, और उसमें मैंने ये भी बताया है कि एलेंस की नोट इतना ज़्यादा कठिन क्यों होता है। और ये जो वीडियो है ये उसी का सीक्वल है, इसका मैं इसलिए मैंने टाइटल रखा है how to study materia medica part two, because that video is part one. और दोस्तों, इस वीडियो के अंदर मैंने बिल्कुल सिस्टमेटिकली बताने की कोशिश करी है, क्योंकि देखिए स्टूडेंट्स और ज़्यादातर आप में से सबके साथ प्रॉब्लम यह है कि materia medica जब हम पढ़ने को बैठते हैं ना, तो नाइन्टी परसेंट चीज़ें ऐसी ऊपर से चली जाती हैं। थोड़ा बहुत हम इंट्रोडक्शन पढ़ते हैं तो हम रिलेट कर पाते हैं ड्रग से, पर जैसे ही हम इंट्रोडक्शन के आगे निकलते हैं, पर्टिकुलर्स पे जाते हैं और ऐसी चीज़ें आती हैं जिसका कोई हमको कहीं पे कुछ सर पैर नहीं दिखता, तो हम लोग परेशान होते हैं। और यही कारण है कि materia medica पढ़ने से आदमी भागता है। जो लोग कर रहे हैं, जो लोग पढ़ रहे हैं, उनकी पूरी प्रैक्टिस repertory के बेस पे चल रही है, क्योंकि materia medica नाइन्टी परसेंट लोगों को बिना सर पैर की लगती है और वो कहीं ना कहीं है भी, अगर आपको ये नहीं पता कि वो बातें कहाँ से आई हैं और अगर आपको सही तरीका नहीं पता उसको पढ़ने का। तो दोस्तों, मेरा चैलेंज है, बिल्कुल छुट्टे और खुला चैलेंज है कि ये जो मैथडोलॉजी जो मैंने अपने लाइफ में materia medica को पढ़ने के लिए तैयार करी थी, ये उसी को मैंने एक अच्छे प्रेजेंटेशन के फॉर्म में मैं आपको बता रहा हूँ। और मेरा हंड्रेड परसेंट चैलेंज है कि अगर आपने ये मैथडोलॉजी को अपनाया, देखिए कई लोग बोल रहे हैं सर सीधे सीधे आप तो हमको मेडिसिन बता दो, आप तो मतलब मेडिसिन को ऐसा काढ़ा बनाओ और हमारा भेजा खोलो और उस भेजे के अंदर पूरा काढ़ा डाल दो, वो भी हो सकता है।
कोई दिक्कत नहीं है। पर आप एक चीज़ समझिए कि वो चीज़ आपके बहुत ज़्यादा काम नहीं आएगी, क्योंकि वो जो मेडिसिन मैं आपको पढ़ाऊँगा वही सिर्फ आप यूज़ कर पाओगे। पर अगर मैं तो आपको यहाँ पे मैं पूरा का पूरा अपना <coughs> सॉरी मैं अपना पूरा खजाना देने की बात कर रहा हूँ और आप बोल रहे हो कि मेरे को अभी चाय पीना है, सिर्फ पाँच का नोट चाहिए, आप पाँच का नोट दे दो, और मैं बोल रहा हूँ भाई मेरे से सब कुछ ले लो आप, तो आपको चाय पीने का आप चाय पियो, आपको महल खरीदने का आप महल खरीदो। तो दोस्तों फिर मैंने ये डिसीज़न लिया कि मैं आपको वो तरीका ही सीधे सीधे बताता हूँ कि आपको मेडिसिन को किस तरह से पढ़ना है, क्योंकि हम में से ज़्यादातर लोग मेडिसिन को पढ़ते हैं और याद करते हैं, रटते हैं, रट के भी काम चल जाता है, पर ज़्यादा बेटर तब होगा जब आप उस मेडिसिन को समझ लें। तो दोस्तों अब वो क्या तरीके हैं जिससे हमको एक मेडिसिन को पढ़ना चाहिए, उसके ऊपर हम आते हैं। तो उसके लिए हम चलते हैं दूसरी स्क्रीन पे। तो दोस्तों ये जो मैंने एक छोटा सा प्रेजेंटेशन तैयार करा है, इस प्रेजेंटेशन में मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि आपको किस तरीके से मेडिसिन को पढ़ना है। तो the first point, keep it simple. Okay, keep it simple means do not complicate in the beginning. आप इसके सबके स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, इसको पॉज करिए और इस पॉइंट का स्क्रीनशॉट ले लीजिए और ये पॉइंट अपनी डायरी में कहीं पे भी आप नोट कर लीजिए, है ना, कि आपको ये चीज़ समझ में आएगी कि भाई मैं बताना क्या चाहता हूँ आपको। तो पहला तरीका क्या है, keep it simple means do not complicate it in the beginning. जब भी आप कोई मेडिसिन को पढ़ने की शुरुआत करेंगे तो सबसे पहले तो बिल्कुल उसको शुरू में कॉम्प्लिकेट मत करिए। मतलब आपको जो समझ में आ रहा है आप उसको समझते जाइए। अपन लोग करते क्या है कि हमको जो समझ में आ रहा है हमने समझ लिया, जो हमको नहीं समझ में आ रहा था आप तुरंत रटने बैठ जाते हो, ठीक है ना। तो इससे क्या होता है, एक मेडिसिन कॉम्प्लिकेटेड हो जाती है। मैं बिल्कुल लास्ट पॉइंट में इस वीडियो के अंदर मैं उसका एकदम लगभग आठ से दस पॉइंट आपको बताऊंगा कि एक मेडिसिन को याद रखने के लिए आपको किन किन पॉइंट में उसको पढ़ने की कंसिडरेशन करना है। बट अभी पहला पॉइंट ये है कि उसको सिंपल रखिए एकदम, इनिशियली उसको कॉम्प्लिकेट मत करो। जब आप अलग-अलग किताबों से वो मेडिसिन पढ़ने जाओगे ना भाई, तो वो तो कॉम्प्लिकेट वैसे होना ही है आगे, but initially you should read it plainly, ठीक है ना। आपको उसको एक फिल्म की तरह पढ़ना है, एक नॉवेल की तरह पढ़ना है। आप एक इतना मोटा नॉवेल पढ़ते हो, पहली लाइन में क्या हुआ था बता पाओगे ना कि यार पहले तीन पन्ने में क्या बात हुई थी, आखिरी तक अगर आपने पढ़ लिया है तो आपको बिल्कुल प्लेनली पढ़ना है। शुरू में उसको कॉम्प्लिकेट मत करो, वो कॉम्प्लिकेट तो होने वाला है ही आगे, बहुत ज़्यादा होगा कॉम्प्लिकेट, ठीक है। अब आते हैं हम दूसरे पॉइंट पे।
Do not memorize it, try to understand it. Do not memorize it, try to understand it. भाई साहब, Materia Medica Pura was the basic book from where all the data of the Materia Medica written by the different writer was gathered, ठीक है ना। और उसके अंदर एक एक मेडिसिन के पाँच पाँच सौ छः छः सौ सिम्टम की प्रूविंग हुई थी। तो आपके हित में यही होगा कि देखिए छोटा सा मेमोरी कार्ड है अपना, कितना ही बड़ा मेमोरी कार्ड हो आपका, एक सौ अट्ठाईस जी बी, दो सौ छप्पन जी बी इस मेमोरी कार्ड की बात कर रहा हूँ, पर materia medica का डाटा हमेशा उसकी कैपेसिटी से ज़्यादा होगा। तो ज़्यादा बेटर यह है कि आप उसको समझें, उसको रटे नहीं, उसको मेमोराइज मत करो, उसको अंडरस्टैंड करो। अब आप में से बोलेंगे, बोले अंडरस्टैंड कर सकते होते तो पहले ही कर लेते, हमको तो तरीका ही नहीं पता। रे भाई बता रहा हूँ उसको आगे, पर पहले ये पॉइंट समझो कि उसको अंडरस्टैंड करो, उसको समझने की कोशिश करो, मेमोराइज मत करो, क्योंकि मेमोराइज करने बैठोगे सैकड़ों हजारों मेडिसिन है, लाखों की तादाद में सिम्टम है, पूरा कचरा हो जाएगा दिमाग में जाके। तो क्या करेंगे अपन, हम उसको रटेंगे नहीं, हम उसको समझने की कोशिश करेंगे, ठीक है ना। Now third point, study in that manner that you have building a house और इंफ्रास्ट्रक्चर। ये देखिए तीसरा और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, और इस पॉइंट के बाद मेन कार्यक्रम चालू होता है, वो मेन स्टडी चालू होती है कि हमको एक मेडिसिन को कितने पर्सपेक्टिव से पढ़ना है। मेरी बात समझ रहे हैं आप, कितने पर्सपेक्टिव से पढ़ना है। अब देखिए पर्सपेक्टिव का यहाँ पे मैं मतलब बताना चाहूँगा। आप एक कार लेते हो ना, आपने कार ली, अब एक बात बताओ, जैसे टाटा सफारी है, अगर उसको मैं आपके, आपको उसके सामने खड़ा करूं आप तब भी पहचान पाओगे, अगर मैं उस टाटा सफारी के आपको पीछे खड़ा करूं आप तब भी पहचान जाओगे, अगर मैं उसके साइड में खड़ा करूं आप तब भी पहचान जाओगे। तो ये क्या होती है, इसको बोलते हैं परपेक्चुअल स्टडी, पर्सपेक्टिव, पर्सपेक्टिव की स्टडी, कि एक चीज अलग-अलग पर्सपेक्टिव से कैसे दिखती है। फॉर एग्जाम्पल ये फोन है साहब, ये सामने से ऐसा दिख रहा है, ये बाजू से ऐसा दिख रहा है, यहाँ पे नीचे इसका चार्जिंग पोर्ट है, ऊपर इसका जो है ईयरफोन है, ये सामने से ऐसा दिख रहा है, ये पीछे से ऐसा दिख रहा है। तो इसको क्या बोलते हैं कि मैंने इस ऑब्जेक्ट की हर पर्सपेक्टिव से स्टडी करी है। तो जो पर्सपेक्टिव्स होते हैं, जिस पर्सपेक्टिव से हम स्टडी करते हैं किसी भी एक, एक मतलब टॉपिक की, वो टॉपिक की उस पर्सपेक्टिव, वो अलग-अलग पर्सपेक्टिव हमारे दिमाग में जाके अटक जाते हैं। मैं एक और एग्जांपल दूंगा, बहुत गौर से देखिएगा। मैं चैलेंज दे रहा हूं कि ये जो पॉइंट है, इसके बाद का जो वीडियो है वो आपका वाकई में materia medica को देखने का तरीका बदल देगा। और अगर आपने इस मेथडोलॉजी से materia medica का पढ़ोगे ना, तो आप कभी भी भूलोगे नहीं मेडिसिन को। और इस मेथडोलॉजी से आप एन नंबर ऑफ मेडिसिन, आप सैकड़ों हजारों मेडिसिन पढ़ डालोगे और वो सब आपके दिमाग में आएगा। अब एक बात बताओ मेरे को, दो भाई हैं, हम क्या उनको कभी कंफ्यूजन करते हैं क्या उनके बीच में? या फिर एक एग्जाम्पल बताऊंगा, आपको छोला बनाने की रेसिपी पता है, आपको सांभर बनाने की रेसिपी पता है, क्या आप छोले के अंदर क्या सांभर मसाला डालते हो? गलती से नहीं डालते हो। क्या आपने सांभर के अंदर कभी छोले मसाला डाला है? गलती से नहीं डाला है। आपसे मैं पूछूंगा क्यों नहीं डाला, तो आप बोलोगे अरे भैया मेरे को तो बाय हार्ट है रेसिपी, मेरे को पता है छोले में छोले मसाला डलेगा, सांभर में सांभर मसाला डलेगा। तो जब मैं आपसे पूछ रहा हूँ, जब आपको इतना पता है तो आप एक मेडिसिन के सिम्टम दूसरी मेडिसिन में घुस के कैसे बोल देते हो? करते हैं लोग, अरे ये मेरे को याद आ रहा है ये उस मेडिसिन का है, पता चला वो नेट्रम म्यूर का सिम्टम था, आप आयोडम में बोल रहे हो उसको। क्यों? क्योंकि आपको पर्सपेक्टिव आपको नहीं पता मेडिसिन का। जिस दिन आपको मेडिसिन का पर्सपेक्टिव पता हो जाएगा उस दिन आप ये गलती नहीं करोगे, क्योंकि आपको सांभर और छोले बनाने का पूरा पर्सपेक्टिव क्लियर है कि इसका अगाड़ा क्या है, पिछाड़ा क्या है, बाजू क्या है, ये क्या है, ऊपर क्या है, नीचे क्या है, आपको सब पता है। पर मेडिसिन का आपको वो परसेप्शन क्लियर नहीं है कि मेडिसिन को किस पर्सपेक्टिव से पढ़ना है, ठीक है ना। तो इसलिए ये जो हम दूसरा पॉइंट, जो लास्ट पॉइंट है कि study in that manner that you are building a house और इंफ्रास्ट्रक्चर, ठीक है ना। अब हम आगे चलते हैं अगले पॉइंट में। अब ये जो थर्ड पॉइंट है, याद रखना इस थर्ड पॉइंट के नीचे कम से कम 10 से 12 पॉइंट हैं और यही 12 पॉइंट आपका फेट डिसाइड करेंगे कि आप materia medica को कितने अच्छे से समझोगे, आप एक मेडिसिन को कितने अच्छे से समझोगे। तो ये अगला पॉइंट आ गया। अब ये क्या है, चौथा पॉइंट में मैं बता रहा हूँ part of the drug infrastructure. Infrastructure का मतलब क्या होता है, व्हाट इज द इंफ्रास्ट्रक्चर। पहले हम थोड़ी सी इंफ्रास्ट्रक्चर के बारे में बात कर लेते हैं। आपको एक मकान बनाना है, ये मैंने एग्जाम्पल पिछले वीडियो में भी दिया था। तो क्या आप एकदम से मकान बन जाता है क्या? एकदम ब-, मकान का बारीक काम क्या पहले करोगे? आप नहीं करोगे ना। पहले आपके पास एक प्लॉट है, उस प्लॉट पे आप प्लिंथ बनाते हो, प्लिंथ के बाद आप उसके अंदर कॉलम खड़े करते हो, कॉलम खड़े करने के बाद आप पहली छत डालते हो, अगर दो मंजिला मकान है फिर कॉलम खड़े करते हो, फिर आप एक छत डालते हो, फिर अल्टीमेटली चुनाई होती है, दीवार बनती है। दीवार बनने के बाद उसके अंदर आप क्या करते हो, प्लास्टरिंग करते हो। प्लास्टरिंग करने के बाद आप वाइट सीमेंट करते हो, फिर आप प्राइमर लगाते हो, फिर आप पेंट करते हो, फिर फ्लोरिंग करते हो। तो आप देखें कि ये मैक्रोस्कोपिक मतलब मोटे-मोटे काम से मकान बनते बनते बारीक काम होने लगते हैं। फिर क्या होता है, एक पेंटिंग आती है, फिर आप डिज़ाइन बनाते हो कहीं दीवार में, आप कुछ करते हो, आप मकान का एलिवेशन डिज़ाइन करते हो, उसको खूबसूरत बनाते हो। तो ये जितने भी ये रिनोवेटिव इनोवेटिव काम है वो सब आप एंड में करते हो जाके। क्या मैं बोलूँगा कि आप क्या पेंट कर लोगे क्या पहले दिन? भैया पेंट आप बोलोगे मकान ही नहीं है पेंट करूँ का, मकान ही नहीं है प्लास्टर करूँ का। The same law is applied on the medicine. एक मेडिसिन को materia medica से एक ड्रग को पढ़ने में सेम फंडा लगता है। आपके पास आपका जो दिमाग है, आपके दिमाग में वो जगह जहां आपने सोचा है कि ये मेडिसिन का ड्रग पिक्चर मैं याद करके रखूंगा, वो एक खाली प्लॉट की तरह होता है।
आपके पास बस एक लैंड है, एक वेकेंट लैंड है, अभी आप बस एक एकोनाइट नाम की दवा पढ़ने के लिए बैठे हो या एपिस पढ़ने के लिए बैठे हो, बस अभी आपके पास कुछ भी नहीं है। तो जिस तरह से आप एक मकान का कंस्ट्रक्शन करते हो, कोई भी एक इंफ्रास्ट्रक्चर को डिज़ाइन करते हो, बिल्कुल उस इंफ्रास्ट्रक्चर को डिज़ाइन करने जैसा ही होता है एक मेडिसिन को पढ़ना, ठीक है ना। मतलब मोटी मोटी चीज़ें हम पहले पढ़ते हैं, वो मोटी मोटी चीज़ें ही इस वीडियो में बता रहा हूँ मैं, कि उसके बाद बारीक चीज़ों की तरफ हम जाते हैं। तो ऐसे करके एक इंफ्रास्ट्रक्चर बनता है, एक इंफ्रास्ट्रक्चर बनाते हैं हम उस मेडिसिन का अपने माइंड, अपने ब्रेन, अपनी मेमोरी में, और वो इंफ्रास्ट्रक्चर जो है फिर उसके बाद हम लाइफ में कभी भूलेंगे नहीं, है ना। तो अब क्या है, अब उस इंफ्रास्ट्रक्चर का मैं पार्ट बता रहा हूँ, ठीक है ना। अब मैं एक बार थोड़ा सा रिवाइंड करना चाहूँगा कि keep it is simple means do not complicate in in the beginning. Simply पढ़िए materia medica को, बिल्कुल कॉम्प्लिकेट होने की ज़रूरत नहीं है। पहले हम छोटी किताब पढ़ेंगे, फिर उससे बाद हम बड़ी किताबों की तरफ जाएंगे। कई बार ये मेथड उल्टी भी करनी पड़ेगी आपको बहुत बड़ी ड्रग के अंदर, ठीक है ना। आपको कई बार पहले बड़ी किताबें पढ़नी पड़ेंगी, फिर आप छोटी की तरफ आएंगे, ठीक है। Do not memorize it, try to understand it. उसको समझने की कोशिश करिए, वो है ना, उसको समझने की कोशिश करिए, उसको मेमोराइज मत करिए। मेमोराइज नहीं करना है, आपकी मेमोरी छोटी पड़ जाएगी नहीं तो। तीसरा, study in that manner that you are building a house और इंफ्रास्ट्रक्चर। मैं कोई एक मतलब इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार कर रहा हूँ, क्योंकि देखिए एक मेडिसिन को पढ़ना एक मकान बनाने के समान ही है। मकान बस ज़मीन पे बनता है, मेडिसिन का इंफ्रास्ट्रक्चर दिमाग में बनता है, ठीक है। अब पार्ट क्या है इस इंफ्रास्ट्रक्चर के? सबसे पहला पार्ट है sphere of action of a drug. क्या होता है एक स्फीयर ऑफ एक्शन? कोई भी आप materia medica पढ़ने के लिए बैठोगे, आपको शुरू में एक स्फीयर ऑफ एक्शन बताया जाता है कि भाई ये दवा यहाँ यहाँ काम करती है। तो ये जो स्फीयर ऑफ एक्शन होता है, ये पहला स्तंभ होता है उस ड्रग के लिए। उस ड्रग को पढ़ने का जो पहला स्तंभ होता है, पहला जो बेस बनता है, वो होता है उसका स्फीयर ऑफ एक्शन। जैसे मैं आप ब्राइनिया का एग्जांपल देता हूँ, यहाँ पे मैं एक ही मेडिसिन का एग्जांपल ऐसे दूंगा कि जब एक मेडिसिन को मैं आप दस वीडियो के अंदर बार बार उसको अलग अलग एस्पेक्ट से सुनोगे और वो आपको क्लियर होगी, तो आपको एक बहुत अच्छा नॉलेज हो जाएगा कि मेरे को कहाँ से पढ़ना है, इसको किस तरह से पढ़ना है, ठीक है ना। अब आ गई मेरी बात समझ में आपको? तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि स्फीयर ऑफ एक्शन क्या है एक ड्रग का। जैसे कि अपने एग्जांपल बन दूँ, अब आप में से कई लोग, बहुत से कम होंगे जिनको बहुत कम नॉलेज है, जो मेरे व्यूअर्स हैं, जो स्टूडेंट्स हैं अभी फर्स्ट सेकंड थर्ड ईयर में हैं, उनको शायद ये नॉलेज कम होगा, पर आप में से जो थोड़ी बहुत भी प्रैक्टिस कर रहे हैं उनको नॉलेज होगा कि अगर मैं आपसे पूछ बोलूँगा कि यार गैस्ट्रिक पेट के इंडाइजेशन के लिए दवा बताइए, गैस वैस बन रही है उसके लिए, आप में से ज़्यादातर फट से चिल्लाएंगे चाइना, कार्बोवेज, लाइकोपोडियम, एसेफेटिडा, रेफेनस सटाइवस, ऐसा आप बताओगे ना। तो ये होता है स्फीयर ऑफ एक्शन कि स्फीयर ऑफ एक्शन क्या है दवा का, भैया गैस्ट्रोइंटेस्टिनल ट्रैक्ट। वहीं पे मैं यूरिनरी ट्रैक्ट, यूरिनरी सिस्टम पे काम करने वाली दवाओं की बात करूंगा तो आप फट से बोलोगे कैंथारिस।
पथरी वगैरह पे देते हैं, यूटीआई पे देते हैं, बर्बेरिस बुल्गारिस, सारसापेरिला, पल्सेटिला, इक्विसेटम, है ना, चिमाफिला अम्बलेटा। तो there are n number of medicine which have their affinity for what, और for a specific organ. Female reproductive tract पे बात करें अगर दवा की, तो आप बोलोगे भैया सिमिसिफ्यूगा रेसिमोसा है, पल्सेटिला है, सीपिया है, कोलोफाइलम है, फलाना ढिमका, बहुत सारी दवाइयों के नाम आएंगे, ठीक है ना। तो ये इस तरह से होता है। तो अब आपको मैंने ये बताया और आप समझे कि स्फीयर ऑफ एक्शन क्या होता है एक ड्रग का। ये पहला बेस बनाता है हमको याद करने के लिए कि इससे हम अपना मेमोराइज करने का, एक ड्रग को मेमोराइज करने की स्टार्ट कर सकते हैं। कि अब अपन मान लीजिए आप अर्जेंटम नाइट्रिकम की बात करें तो अर्जेंटम नाइट्रिकम में सारे सिम्टम माइंड के इर्द गिर्द घूमते हैं। एकोनाइट, एकोनाइट के अंदर सारे सिम्टम्स एक्यूट इन्फ्लेमेशन की तरफ घूमते हैं, तो है ना। एको, एकोनाइट क्या होता है? एकोनाइट भैया मंक सूट बोलते हैं। एकोनाइट का क्या की नोट है? एकोनाइट का की नोट है tension, tension in the mind and tension in the circulation, ठीक है ना। तो उसका ब्लड सर्कुलेशन में टेंशन है। टेंशन मतलब प्लेथोरिक पेशेंट, ऐसा पेशेंट जिसके अंदर फुल ब्लडेड है, जो एकदम लाल दिखता है, वो जितना उसका प्लेथोरा है उसके सर्कुलेशन में उतना ही प्लेथोरा है उसकी माइंड में in the form of tension, stress, ठीक है ना। वो बिल्कुल भन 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 टेंशन में बिल्कुल भाग रहा है इधर से उधर, रेस्टलेसनेस। तो आप मेरी बात समझ रहे हैं कि what is the sphere of action of drug. Drug, drug काम करती है बंदे की बॉडी के अंदर, वो जब वो बंदे की बॉडी के अंदर काम कर रही है तो उसका वहाँ पे कौन से वो पार्ट को लेके एफिनिटी है। अब अगर जैसे स्फीयर ऑफ एक्शन का एक और एग्जांपल लूँ कि टेंडन्स एंड लिगामेंट, जॉइंट के ऊपर काम करने वाली दवाई हैं, तो आपके पास तो बहुत सारी लिस्ट आ जाएगी। अपने पास रस्टॉक्स भी है, कलकेरिया कार्ब भी है, साइलीशिया भी है, एक्टिया स्पाइकेटा है, है ना। जितनी भी रूमेटिज्म पे काम करने वाली दवाएं हैं वो क्यों हैं रूमेटिज्म की दवाएं? क्योंकि वो उनका स्फीयर ऑफ एक्शन है जॉइंट, उनका स्फीयर ऑफ एक्शन है जॉइंट के टेंडिनस स्ट्रक्चर। तो यहाँ पे मैं ये बात कर रहा हूँ कि पहला जो बेस आपको एक दवा पढ़ने के लिए मिलेगा वो होगा उसका स्फीयर ऑफ एक्शन, जो कि ये निर्धारण करेगा कि वो दवा कहाँ काम कर रही है, ठीक है ना। The second one B, the action at the site of the target organ, कि वो टारगेट ऑर्गन पे जाकर के क्या काम करती है। ये दूसरा हमको ये पॉइंट कंसीडर करना पड़ेगा कि हर एक दवा, जैसे मैंने ब्राइनिया का बताया था कि ब्राइनिया का चीफ स्फीयर ऑफ एक्शन कौन-कौन सा है, उसका है सीरस मेम्ब्रेन है, म्यूकस मेम्ब्रेन है, है ना। ये मैंने आपको बताया था पिछले वीडियो में, एग्जांपल दिया था कि सीरस मेम्ब्रेन मतलब जो ऑर्गन्स के ऊपर मेम्ब्रेन होती है, और म्यूकस मेम्ब्रेन मतलब ये जो म्यूकस मेम्ब्रेन है, ये हमारी म्यूकस मेम्ब्रेन है, है ना।
और जॉइंट के कुछ स्ट्रक्चर्स हो गए, तो यहाँ पे ब्राइनिया का बहुत इंपॉर्टेंट काम है। तो ये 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 पहली चीज़ कि भाई ये तीन जगह काम करती है, ये हो गया स्फीयर ऑफ एक्शन। अब ये दूसरा पॉइंट जिसकी हम बात कर रहे हैं, what is it? It is the action at the site of target organ की भाई यहाँ पे कर क्या रही है। अब जैसा कि हमने बताया था और हम सब जानते हैं कि जो ब्राइनिया है वो सीरस इफ्यूजन की बहुत इंपॉर्टेंट मेडिकेशन है, बहुत इंपॉर्टेंट मेडिसिन है। उसमें हर जगह सीरस इफ्यूजन होता है, ब्रेन के मेनिंजेस में मेनिंजाइटिस के फॉर्म में सीरस इफ्यूजन होता है, ठीक है, लंग्स के अंदर प्लूरल मेम्ब्रेन में प्लूरिसी के फॉर्म में भी सीरस इफ्यूजन होता है, जॉइंट में स्वेलिंग होती है तो जॉइंट का जो सीरस इफ्यूजन होता है वो जॉइंट के स्वेलिंग के रूप में हम देखते हैं। तो जो सीरस मेम्ब्रेन में है वो उसकी site of action, sphere of action हो गया, और यहाँ पे at the sphere of action मतलब साइट ऑफ एक्शन पे क्या, टारगेट ऑर्गन पे क्या हो रहा है, इफ्यूजन हो रहा है, पानी भर रहा है, सूजन आ रही है। तो यही हम इसी के बारे में बात कर रहे हैं कि action at the site of target organ. तो टारगेट ऑर्गन हो गया सीरस मेम्ब्रेन, और टारगेट ऑर्गन के ऊपर एक्शन क्या हो रहा है, प्लूरल इफ्यूजन। प्लूरल मतलब सीरस इफ्यूजन, सॉरी है ना, पानी भर रहा है। जो दूसरा हमने, अ, स्फीयर ऑफ एक्शन ब्राइनिया का म्यूकस मेम्ब्रेन बताया था, अब वो म्यूकस मेम्ब्रेन के ऊपर action at the site of target organ mucous membrane पे क्या एक्शन हो रहा है, ड्राइनेस हो रही है। इसलिए ब्राइनिया के पेशेंट को घड़ी घड़ी प्यास लगती है, उसका गला सूखता है, वो पानी लगती है, वो पानी पीता रहता है, बहुत ज़्यादा पानी पीता है एक बार में। उसके अलावा उसको जो मोशन है वो हार्ड हो जाता है क्योंकि उसकी इंटेस्टाइन और रेक्टम की भी म्यूकस मेम्ब्रेन ड्राई है, तो ड्राई ब्राउन बर्नड स्टूल होता है। तो ये दूसरा पॉइंट था कि हमको एक मेडिसिन को समझने के लिए दो चीज़ें हमने समझ ली, है ना। जो पहली हमने चीज़ समझी वो थी sphere of action of a drug, drug कहाँ काम करती है बॉडी के अंदर, और action at the site of target organ की जहाँ पे ड्रग काम करती है उस जगह एग्जैक्टली करती क्या है, ठीक है ना। अब लीवर पे काम लाइकोपोडियम का भी है, चाइना का भी है, फास्फोरस का भी है, पर फास्फोरस की पिक्यूलरिटी है, phosphorus is one of the most important medicine for the fatty degeneration of liver, fatty liver. तो फास्फोरस का एक्शन, साइट ऑफ एक्शन क्या हो गया, एक लीवर भी हो गया उसका, उसके ड्रग पिक्चर में। और लीवर में ये क्या पैदा कर रही है, ये फैटी डिजनरेशन ऑफ लीवर कर रही है। तो this is what is known as the action at the site of target organ. अगला पॉइंट, ऑर्गन और part affinity of a drug, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ऑर्गन और पार्ट एफिनिटी ऑफ ड्रग। देखिए हर एक ड्रग का कुछ स्पेसिफिक जगह काम होता है, आप मेरी बात समझिए। जैसे कि मैं अगर ब्रेन पे काम करने वाली न्यूरोलॉजिकल दवाएँ मोटी-मोटी ढूंढूं तो वहाँ पे मेरे को क्या मिलेगी, बैराइटा कार्ब मिलेगी, फास्फोरस मिलेगी, कॉस्टिकम मिलेगी, लेथायरस मिलेगी, फाइसोस्टिग्मा मिलेगी, है ना। ये दवाओं को ढूंढना बड़ा कठिन नहीं है, इनको बस मैं पैरालिसिस टाइप करूंगा कोई भी, जैसा मैंने ही बताया आपको कंप्लीट डायनेमिक्स के ऊपर repertory पे, मेरे को पता चल जाएगा। तो इसको हम कहते हैं ऑर्गन की एफिनिटी। लीवर पे काम करने वाली मेडिसिन चाइना है, पोडोफाइलम है, चेलिडोनियम है, ब्राइनिया है, एस्कुलस है, एलोज है, है ना। तो ये जो मेडिसिन है, देयर कोलिनसोनिया कैनेडेंसिस है, ये पूरा का पूरा एक ग्रुप ऑफ मेडिकेशन है जो सिर्फ लीवर से एफिनिटी रखता है। अगर उसकी हम ड्रग पिक्चर को भी पढ़ेंगे तो हमको ये दिखेगा कि यार ये ड्रग पिक्चर में बार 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 इंट्रोडक्शन हर किताब के अंदर ये बोल रहा है it act on liver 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 liver, तो हमको ये पता चल जाएगा जो हमारा थर्ड पॉइंट है कि ऑर्गन या part affinity of a drug, कि कोई एक ड्रग किस पार्ट से एफिनिटी को रखती है। जैसे कि आप अब आर्सेनिक ग्रेफाइटिस सोरिक मेडिकेशन पढ़ोगे आप, तो आप पाओगे कि ये सारा का सारा मेडिकेशन ज़्यादा अच्छा वर्क करता है किधर पे, ये करता है स्किन के ऊपर। It is a preliminary skin medicine, it act on the skin, it act on the psoriasis, it act on the eczema. तो ये तीसरा पॉइंट है ना, और तीनों पॉइंट बहुत एकदम से क्लोजली एक दूसरे के आसपास पड़ते हैं, पर तीनों में बहुत ज़्यादा फर्क है, आप याद रखिएगा, है ना, तीनों में बहुत ज़्यादा फर्क है। पहली बात क्या थी, स्फीयर ऑफ एक्शन कहाँ काम कर रहा है। दूसरा action at the site of organ, मतलब उस जहाँ काम कर रहा है तो क्या काम कर रहा है। और तीसरी चीज कि कोई स्पेसिफिक ऑर्गन या पार्ट की एफिनिटी। यहाँ मैं ऑर्गन और पार्ट दोनों को मैं इसलिए साथ में ले रहा हूँ कि देयर आर मेडिसिन की एक लिस्ट है जो ब्लड वेसल्स पे काम करती हैं। ये सारी वो मेडिसिन होती हैं जो होती हैं काई के लिए varicose veins, generally blood vessel को वेरिकोज वेंस से रिलेट कर दो, ये उस पर काम करती हैं, जैसे कि hamamelis, pulsatilla, fluoric acid, arnica, lachesis, arsenic, ये पूरा का पूरा ग्रुप है जो ब्लड वेसल्स पे इंपॉर्टेंटली काम करता है। वैसे ही हमारे पास एक और ग्रुप है जो ग्लैंडुलर मेडिसिन है, सारी की सारी ग्लैंड्स पे काम करती हैं, जैसे merc sol, phytolacca, belladonna, baryta carb, cistus canadensis. ये पूरा का पूरा एक ग्रुप ऑफ मेडिकेशन है जो सिर्फ ग्लैंड्स के ऊपर काम करता है। इसको ड्रग पिक्चर में भी ग्लैंडुलर मेडिसिन बताया गया। कलकेरिया पूरा का पूरा कलकेरिया ग्रुप, कलकेरिया ग्रुप जो है वो ग्लैंडुलर है, जिसमें कलकेरिया आयोड आती है, कलकेरिया कार्ब आती है, कलकेरिया फॉस आती है, कलकेरिया फ्लोर आती है। कलकेरिया फ्लोर में लिखा है ना, क्या लिखा है, glands of the stony hardness, कि ग्लैंड्स का एनलार्जमेंट विथ स्टोनी हार्डनेस, ये लाइन आपको याद आ रही होगी। तो यहाँ पे इसलिए मैंने ऑर्गन और पार्ट की बात करी है कि ऑर्गन अगर कोई स्पेसिफिक ऑर्गन से एफिनिटी है, जैसे uterus, female reproductive tract, there are n number of medicine, बहुत मोटे तौर पे sepia, pulsatilla, cimicifuga, caulophyllum, sabina, sepia, ये सब मेडिसिन वहाँ काम करती हैं। फ्रैक्सिनस अमेरिकाना, उसके अलावा एलेट्रिस फेरिनोसा, जय अशोका, आप में से कई लेडी डॉक्टर जो है अपनी फीमेल पेशेंट्स को देते होंगे, ठीक है ना। तो ये हो गया ऑर्गन की बात, पर मैं ऑर्गन के साथ साथ पार्ट की भी बात कर रहा हूँ कि अगर मान लीजिए जैसे लिम्फेटिक सिस्टम पे कर, काम करने वाली हमारे यहाँ दवाएं बताई गई हैं, जैसे मैंने अभी आपको एग्जांपल दिया ब्लड वेसल्स पे काम करने वाली दवाएं, ग्लैंडुलर सिस्टम पे काम करने वाली दवाएं, ठीक है ना, वेनस सिस्टम पे काम करने वाली दवाएं, सोरा सोरिक जो मेडिसिन होती है सब वेनस सिस्टम पे काम करती है।
हमारे यहाँ मूलभूत रूप से वेनस सिस्टम पे काम करने वाली दवाएं कौन-कौन सी हैं? वो है ग्रेफाइटस, सल्फर, सीपिया एटसेट्रा, बहुत सारी दवाएं। तो ये तीसरा पॉइंट हो गया है ना। Let's go and jump directly on to the fourth point. The fourth point is constitutional affinity of the medicine including patient build. ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको ढंग से समझ लीजिएगा। मैं कॉन्स्टिट्यूशनल एफिनिटी की जब बात कर रहा हूं तो यहाँ पे दोनों की बात कर रहा हूं कि जो ग्रेवागल के कॉन्स्टिट्यूशंस बताए गए थे मैं उनकी भी बात कर रहा हूं, और यहाँ पे मैं कॉन्स्टिट्यूशन का मतलब ये भी कहना चाहता हूं कि जो बिल्ट कैसा है पेशेंट का, उसका बिल्ट कैसा दिख रहा है हमको, वो दुबला है, मोटा है, लंबा है, नाटा है, वो गहरा है, वो मतलब कैसा है उसका बिल्ड। तो यहाँ पे मैं दोनों इंक्लूड कर रहा हूँ, यहाँ पे मैं ग्रेवागल के कॉन्स्टिट्यूशन भी इंक्लूड कर रहा हूँ और यहाँ पे मैं उसका खुद का बिल्ट को भी इंक्लूड कर रहा हूँ, ठीक है ना। तो constitutional affinity of the medicine कैसे, उसका एक एग्जांपल सबसे अच्छा हाइड्रोजनाइट कॉन्स्टिट्यूशन। जितने भी साइकोटिक पेशेंट होते हैं, साइकोटिक मायज्म के, जो थूजा और मेडोराइनम का जो साइकोटिक मायज्म की बात कर रहा हूँ, उनका सबका हाइड्रोजनाइट कॉन्स्टिट्यूशन होता है। वो आपको साफ बताएंगे, sir I have the aggravation during the rainy damp cold weather. Damp weather, damp weather का मतलब नमीदार मौसम। मौसम नमीदार कब होता है? बरसात में होता है। क्यों होता है? क्योंकि हमारे बरसात के अंदर आर्द्रता, ह्यूमिडिटी बढ़ जाती है, पानी का स्तर जो होता है हवा में बढ़ जाता है, that is what is known as the dampness. अब क्योंकि हाइड्रोजेनाइट कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर पानी की अधिकता शरीर में ज़्यादा होती है, तो जब भी मौसम के अंदर जल की अधिकता होगी तो उसको एग्रेवेशन होता है। तो ये इसके अंदर नेट्रम सल्फ, आपका अरानिया, अरानिया डायडेमा, थूजा, डलकामारा, पूरा का पूरा ग्रुप एक मेडिकेशन को। तो ये कॉन्स्टिट्यूशनल मतलब मैं कि वो तो बात कर ही रहा हूँ। दूसरा, including the patient's build medicine, मतलब constitutional affinity of medicine including patient build. Patient का बिल्ड कैसा है, क्या वो दुबला है? अगर वो बहुत दुबला है तो आप समझ जाओ कि कहीं ना कहीं माल नरिशमेंट का शिकार है। तो इसके अंदर जो मेडिसिन हमको इंडिकेटेड होंगी या फिर जो मेडिसिन हम पढ़ रहे हैं, आपने नेट्रम म्यूर पढ़ी, आपने एब्रोटिनम पढ़ी, आपने, उम, आयोडम पढ़ी, तो आप देखोगे इनका पेशेंट सब दुबले बताए गए हैं। वहीं आपने कलकेरिया कार्ब हो गया, कार्बोवेज हो गया वगैरह वगैरह, ये पूरा ग्रुप ऑफ मेडिकेशन, तो इनके प्लेथोरिक फ्लेबी पेशेंट बताए गए हैं। ग्रेफाइटिस का पेशेंट मोटा होता है। तो आपको मेडिसिन को पढ़ते वक्त ये कंसिडरेशन करना है कि what is the constitutional affinity of the medicine, ये कहीं ना कहीं लिखा होगा। What is the patient build. तो इससे क्या है, आपका जो इंफ्रास्ट्रक्चर होता है, प्लिंथ बनना, पिलर लगना, छत डलना, चुनाई दीवार की होना, तो इससे ये जितने भी पॉइंट मैं बता रहा हूँ, इससे आप एक पिक्चर पेशेंट का बना के, एक उस ड्रग का पिक्चर बना के अपने माइंड के अंदर मेमोराइज कर पाओगे, और जिसकी वजह से आपको मेडिसिन को कभी भी रटना नहीं पड़ेगा। अगर आप एक मेडिसिन को पढ़ते वक्त इतने पॉइंट में डिवाइड कर दो आप मेडिसिन को पढ़ना शुरू करोगे, उसने बोला कि this has the primary action on the female reproductive tract, तो आपको इसको पॉइंट को उठा के आप वहाँ पे लिख दो जो पॉइंट मैंने इसमें बताया कि भाई हाँ इसका स्फीयर ऑफ एक्शन है। अब वो फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट पे वो हेमरेज पैदा कर रही है, एक्सेसिव मेंसेस पैदा कर रही है, तो ये उसका उस साइट के ऊपर, उस मतलब स्फीयर ऑफ एक्शन वाले ऑर्गन पे इसका ये एक्शन है कि ये यहाँ पे ये चीज़ पैदा करती है। It is indicated on the scrawny ladies, दुबली पतली, सीकल कोर का पिक्चर पढ़ रहा हूँ मैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे आपने देखा तो वही आपको यहाँ पे पेशेंट का बिल्ड पता चला कि भाई ये स्क्रूनी लेडी की बात कर रही है। तो इस तरह से जब आप पढ़ोगे ना तो आपका एक ड्रग का पिक्चर आपको as a novel, as a film की तरह याद हो जाएगा कि चार घंटे की भी पिक्चर दिखाऊंगा तो आपको पहले सीन में क्या था और ये सीन कितने समय पे आएगा आप फट से बता देते हो। अरे मेरे को पता है तो एक घंटे बाद था ये सीन, वो तो उसके बाद था ये सीन। तो आपको ड्रग को भी इस तरह से पढ़ना है, है ना। तो जो डी पॉइंट अपना हो गया है, अब एक बार हम थोड़ा सा रिवाइंड करके एक बार जल्दी से देख लेते हैं कि पहले स्फीयर ऑफ एक्शन क्या है, हमको ये ड्रग का पढ़ना है, समझना है। दूसरा, वो स्फीयर ऑफ एक्शन में उस टारगेट ऑर्गन पे वो क्या है, काम करती है जाके। दूसरा पॉइंट से हम इस तरह से ड्रग का पिक्चर बनाने में हमको ये काम आएगा। तीसरा, कोई स्पेसिफिक ऑर्गन या पार्ट की एफिनिटी है क्या उस ड्रग की, अगर है तो आप ये अगर मेमोराइज करेंगे तो इस ड्रग को आपको समझने और पढ़ने में और याद रखने में आसानी होगी। कॉन्स्टिट्यूशनल एफिनिटी क्या है, ठीक है ना, इंक्लूडिंग पेशेंट का बिल्ड। पांचवा, miasmatic affinity of a medicine. Miasmatic affinity की बात कर रहा हूं कि उसकी माइज्मेटिक एफिनिटी क्या है, कि कौन से माइज्म को जनरली वो बिलोंग करती है। देखिए माइज्मेटिक एफिनिटी आपको ड्रग के इंट्रोडक्शन में कहीं ना कहीं लिखी होती है। अगर आप बहुत शॉर्ट लिटरेचर पढ़ रहे हो तो एक बहुत अलग बात है, जैसे कैलेंस की नोट पे पिछला वीडियो था। पर अगर आप ठीक ठाक लेंथ की ड्रग पिक्चर पढ़ रहे हो, है ना, कॉन्स्टेंटाइन हेरिंग को पढ़ रहे हो या फिर आप जे एच क्लार्क को पढ़ रहे हो, केंट को पढ़ रहे हो, तो वो वहाँ पे बाकायदा बहुत अच्छे एग्जाम्पल के साथ क्लियर करा जाता है। Sulphur is the king of psora, thuja is the king of sycosis, merc sol is the king of syphilitic miasm. तो ये हर मेडिसिन के अंदर उसका माइज्मेटिक अफेक्शन बाकायदा क्लियर होता है। और अगर हम बड़ा ड्रग पिक्चर पढ़ेंगे, हम बड़ा ड्रग पिक्चर मतलब बहुत बड़ी बुक से हम ड्रग पिक्चर पढ़ेंगे तो ये हमको माइज्मेटिक अफेक्शन साफ समझ में आएगा। ई, ये हमारा पांचवा पॉइंट था। अगला point, characteristic symptom of a medicine. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आप समझिए, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि characteristic symptoms of a medicine क्या है, एक मेडिसिन के क्या कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम है। जैसे कि कुछ एग्जांपल बताता हूँ। वीपिंग डिस्पोजिशन, पल्सेटिला, फट से याद आया ना pulsatilla. Red sand in urine, lycopodium. White sand in urine, sarsaparilla.
Tension is the key note of this medicine, आपको एकोनाइट तुरंत याद आएगा। ये की नोट है, मतलब की नोट बोलना है मतलब कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम है कि बिल्कुल रेड लाइन सिम्टम है, बिल्कुल जिस जो मेडिसिन के बिल्कुल क्या बोलते हैं कि अगर मेडिसिन को हम बोलें कि भाई तू पल्सेटिला को पांच लाइन में बता, तो जो पांच लाइन पेशेंट पढ़ेगा जो उसके सबसे इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम्स होंगे। तो आपको एक मेडिसिन के कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम अनकंडीशनली याद होने चाहिए, आपको ये याद करना पड़ेगा। और नो डाउट जैसा कि मैंने बताया, आप डिटेल में जब बड़ी materia medica पढ़ोगे ना, तो बड़ी materia medica के लिटरेचर को पढ़ते वक्त जो कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम एलेंस की नोट और बोरिक जैसी जगह लिखे हैं वो कहाँ से आए हैं आपको ये भी पता चल जाएगा। उसके पीछे कोई ना कोई कोई ना कोई वाकया होगा, है ना। तो ये क्या है, कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम ऑफ मेडिसिन। ये बहुत ज़्यादा important, peculiar, cure, rare, strange symptom कुछ मेडिसिन में होते हैं, ज़्यादातर में होते हैं, ठीक है ना। अब जैसे कि ईचिंग विदाउट इरप्शन, मिजेरियम, ये बहुत इंपॉर्टेंट सिम्टम है। मिजेरियम के अलावा डोलिकोस एक और मेडिसिन है। तो ये कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम होते हैं एक मेडिसिन के। ये जो कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम्स हैं वो आपको याद रखने हैं, you had to memorize them. And if you carefully and in detail read any lengthy and long materia medica, बहुत बड़ी किताब कोई पायनियर की आप पढ़ोगे तो ये कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम की प्रूविंग किस तरह से हुई थी, कौन से हादसे से हुई थी, किस केस में हुई थी, आपको ये भी पता चल जाएगा, ठीक है ना। तो ये F, read introduction of the medicine very carefully, अगला पॉइंट जी है ना, G point, read introduction of medicine very carefully and try to relate the particular with it. ये देखिए भाई और एवं बहनों, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। Read the introduction of a medicine very carefully and try to relate the particulars with it. हम लोगों के साथ दिक्कत क्या होती है कि हम जब इंट्रोडक्शन ऑफ कोई भी मेडिसिन का पढ़ते हैं तो शुरू का जो पेज होता है वो तो बड़ा एंथुजियास्टिक होता है, हम उसको बहुत अच्छे से पढ़ते हैं। पर आपको ये जो इंट्रोडक्शन ऑफ एक मेडिसिन का होगा, जब वो आप मल्टीपल बुक से पढ़ोगे, चार पांच बुक से सिर्फ इंट्रोडक्शन पढ़ोगे, तो मैं चैलेंज कर रहा हूँ कि आप अपने आप अंदाज़ा लगा लोगे कि पर्टिकुलर्स में प्रोबेबली क्या होगा। It is as simple as that. जैसे फॉस्फोरस, फॉस्फोरस को मैंने मल्टीपल किताबों से पढ़ा, तो फॉस्फोरस के लिए देखो कितनी अच्छी बात होती है बोली हुई, ये बहुत प्यारा एग्जाम्पल है, आप इसको ध्यान से सुनिएगा कि जो वैल्यू आयरन रखता है ब्लड के लिए, कैल्शियम रखता है बोन्स के लिए, वही वैल्यू फॉस्फोरस रखता है ब्रेन के लिए। मतलब आयरन जो ब्लड के लिए महत्व है और जो कैल्शियम का बोन्स के लिए है, वही महत्व, आया फॉस्फोरस का ब्रेन के लिए, क्योंकि फॉस्फोरस जो होता है वो ब्रेन का एक परसेंट पार्ट को कंस्टिट्यूट करता है। ये William Burt physiological materia medica में लिखी है ये बात। और अगर मेरे को ये लाइन पड़ती तो मैंने फॉस्फोरस का बेसिक चित्रण ही मैंने इसी करा है कि मेरी जो फॉस्फोरस है वो सिर्फ इस लाइन के अगल बगल ही मतलब है, पूरी मेरी फॉस्फोरस जो मैंने याद करी है वो इसी लाइन के अगल बगल है। हम सब जानते हैं फॉस्फोरस ब्रेन फॉस्फोरस का कंस्टिट्यूएंट है, मतलब फॉस्फोरस जो है ब्रेन का one of the most important constituent होता है। तो जिस तरह से आयरन में जब ब्लड में आयरन कम होगा तो एनीमिया होगा, कैल्शियम हड्डियों के अंदर कम होगा तो हमको ऑस्टियोपोरोसिस होगा। मतलब जो हड्डी को, हड्डी क्या काम करती है, हमको स्ट्रेंथ प्रोवाइड करती है ना, तो हमारी स्ट्रेंथ कम हो जाएगी, बोन ब्रिटल हो जाएंगी, टूट जाएंगे, एनीमिया हो जाएगा, आयरन खून में कम हो जाएगा, हम वीक हो जाएंगे। उसी तरह से जब ब्रेन में फॉस्फोरस कम होगा तो we will be disposed toward many type of neurological symptom. हम बहुत सारे न्यूरोलॉजिकल सिम्टम, तो जितने भी paralysis, paresis, paraplegia, hemiplegia, old age related, age में क्या, ओल्ड एज में क्या होता है, लोगों के दिमाग के अंदर ब्रेन श्रिंक भी होता है कई बार, उसकी भी फास्फोरस दवा है। Age related atrophy of brain की भी फास्फोरस एक दवा है। Phosphorus is one of the preliminary medicine for the paralytic weakness. तो ये फास्फोरस का ड्रग पिक्चर मेरे को इस लाइन के अगल बगल है। अब देखो उसका माइंड कैसा होगा, माइंड के अंदर भी क्योंकि अब क्योंकि फास्फोरस का पेशेंट फास्फोरस का है ही इसलिए क्योंकि उसके अंदर कहीं ना कहीं ब्रेन, ब्रेन में फास्फोरस कम है, तो वो इनिशियल फेज में एकदम पैरालिसिस नहीं आएगा। वो क्या होगा, उसके अंदर कॉन्फिडेंस की कमी होगी, वो बिल्कुल ओपननेस होगी। ओपननेस मतलब वो कोई भी बाहरी इंप्रेशन अपने ऊपर एकदम से ले लेगा, एकदम से घबरा जाएगा, एकदम से तिलमिला जाएगा। मतलब ये फास्फोरस का ऐसा मेंटल बताया है, मेंटल वीकनेस का साइन होगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे मैं क्या बात कर रहा हूँ, यहाँ पे मैं कौन सा पॉइंट बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि रीड द इंट्रोडक्शन। अब मैंने ये कहाँ पढ़ा था, ये विलियम बर्ट में इंट्रोडक्शन के अंदर ही फिजियोलॉजिकल materia medica में फास्फोरस की ब्रेन के लिए वो वैल्यू बताई थी जो वैल्यू आयरन की है ब्लड के लिए और कैल्शियम की है हड्डियों के लिए। तो ये वहां से अब मेरे सारे पॉइंट इसके अगल बगल आएंगे, एक्सट्रीमिटीज पे आएंगे तो भाई इस फास्फोरस के पेशेंट को पैरालिटिक सिम्टम्स होते हैं, इट कुछ, कुछ भी हो सकता है, इसको पैरालिसिस, पैरालिसिस, पैराटिक, पैरालिटिक कुछ भी हो सकता है। तो आप इसका मतलब आप समझें कि read the introduction of a medicine very carefully. जब ब्राइनिया का इंट्रोडक्शन पढ़ते हैं तो क्या बोलता है, सीरस मेम्ब्रेन म्यूकस मेम्ब्रेन पे काम करती है। वो म्यूकस मेम्ब्रेन पे बोल रहे हैं ड्राई कर रही है, सीरस मेम्ब्रेन में फ्यूजन कर रही है। तो मेग में तो अब, अब पूरी ड्रग पिक्चर जो पर्टिकुलर्स वो इसके अगल बगल आ जाएंगे कि भाई अब रेक्टम में आया तो वो ड्राइनेस ऑफ म्यूकस मेम्ब्रेन के कारण कॉन्स्टिपेशन है, माउथ में आया तो ड्राइनेस ऑफ म्यूकस मेम्ब्रेन के कारण फ्रिक्वेंट अनक्विंचेबल थ्रस्ट है for large quantity of water, है। घुटने में आए तो वहाँ पे सीरस इफ्यूजन में घुटना सूजा पड़ा है, ब्रेन के अंदर आए तो ब्रेन के अंदर मेनिंजाइटिस बता रहे हैं, फीवर के अंदर आओ तो इस प्रकार का इन्फ्लेमेटरी फीवर बता रहे हैं। समझ रहे हो आप मेरी बात? तो ये क्या, ये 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 आप जब आप जब इंट्रोडक्शन ऑफ मेडिसिन को बिल्कुल खुले मन से और कई किताबों से पढ़ोगे तो पहली चीज अगर आपने बहुत सारी चार छह किताब से इंट्रोडक्शन पढ़ लिया तो आपको कभी भी पर्टिकुलर पढ़ने में ऐसा नहीं होगा कि सट्टे से ऊपर से मिसाइल चली गई, नहीं जाएगी। वो हर पॉइंट आप पर्टिकुलर का आप पढ़ पाओगे, आप समझ पाओगे उसको। पर पहली चीज गलती कि आप इंट्रोडक्शन ही ढंग से नहीं पढ़ते तो पर्टिकुलर समझ में नहीं आता। दूसरा, पढ़ते भी हो तो एक बोरिक आपने पढ़ लिया, आपने सोचा कि मैंने बोरिक रट ली, मैंने बहुत बड़ा तीर मार दिया। भाई साहब इतनी आसानी से नहीं आती materia medica. यहाँ पे हम लखपति करोड़पति बात कर बनने की बात कर रहे हैं, हम दुनिया को अपने तलुओं के नीचे लाने की बात कर रहे हैं कि हम इतना पैसा पीट लें कि हम सबको नौकर बना के रखें। जब हम, हम वो बात करेंगे तो ये इतना आसान नहीं है, है ना। तो this was our point, G point, कि read the introduction of medicine very carefully and try to relate the particulars with it. कि इंट्रोडक्शन के बाद जब पर्टिकुलर्स चालू हो, पर्टिकुलर्स मतलब mind, head, eye, ear, nose, throat, abdomen, rectum, stool, extremities, generalities. तो ये पॉइंट को इंट्रोडक्शन से एक रिलेशन हमको बिठाना है। और ये भी हमारा मीटर है कि हमको उस दिन तक अलग-अलग materia medica से हमको एक मेडिसिन को पढ़ना है जब तक ये हम रिलेशनशिप अच्छे से एस्टेब्लिश ना कर लें, है ना। अब दोस्तों चलते हैं अगले पॉइंट पे। Try to correlate drug picture with the disease picture told in the allied subject for better understanding. भाई लोगों बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। Try to correlate the drug picture, मतलब जो materia medica में ड्रग पिक्चर हमको बताया है उसको हमको कोरिलेट करना है डिजीज पिक्चर से। कौ-, कौन सा डिजीज पिक्चर? जो कि भाई हमको अलाइड सब्जेक्ट में एनाटॉमी फिजियोलॉजी के अंदर जो हमको डिजीज पिक्चर बताया गया उससे हमको कोरिलेट करना है। और अगर ये हमने किसी भी ड्रग में कर लिया तो भगवान कसम वो कभी नहीं भूलोगे। एक एग्जाम्पल, डोलिकोस करके एक मेडिसिन है, आप सब जानते हैं मैं क्लिनिकल प्रैक्टिशनर हूँ, है ना। डोलिकोस के अंदर बताया गया है इक्टेरस, जॉइंडिस। मैं कैसे कोरिलेट करना है मैं आपको ये बता रहा हूँ। डोलिकोस खोल के पढ़ लेना। अब मैं यहाँ पे डोलिकोस की एक स्क्रीन नहीं लगाने वाला हूँ कि आपको वहाँ से दिखा दूँ, बहुत लंबा वीडियो हो रहा है पहले। डोलिकोस को जब आप पढ़ोगे तो उसमें आपको जॉइंडिस बताया गया, उसके अंदर ईचिंग बताई गई है विदाउट इरप्शन। मेरी बात समझना, ईचिंग विदाउट इरप्शन। अब जॉइंडिस और ईचिंग का क्या लेना देना है भाई? ईचिंग कब होगी? ऑब्स्ट्रक्टिव जॉइंडिस में ईचिंग होगी कि जब लीवर के अंदर ऑब्स्ट्रक्टिव जॉइंडिस, ऑब्स्ट्रक्टिव जॉइंडिस मतलब तीन प्रकार का जॉइंडिस बताया, pre hepatic, hepatic, post hepatic. Pre hepatic मतलब लीवर के बहुत पहले कहीं कुछ हो रहा है जिसके कारण पीलिया हो रहा है, जैसे कि जरूरत से ज्यादा आरबीसी टूट रहे हैं, क्योंकि पीलिया में जो बिलीरुबिन बढ़ता है वो क्या है, वो आरबीसी के ब्रेकडाउन का बाय प्रोडक्ट है, तो ये प्री हिपैटिक हो गया। हिपैटिक मतलब हेपेटाइटिस।
ऐसा कोई कारण है कि लीवर के अंदर कोई खराबी है तो वो जो आरबीसी टूट रहे हैं उससे बिलीरुबिन बन रहा है, लीवर की दिक्कत के कारण वो कंजुगेट अनकंजुगेटेड से कंजुगेट नहीं हो पा रहा है। अनकंजुगेटेड बिलीरुबिन और कंजुगेटेड, डायरेक्ट इनडायरेक्ट की बात कर रहा हूं मैं, है ना। तो अनकंजुगेटेड मतलब जब भी आरबीसी टूटता है तो उसका जो बिलीरुबिन निकलता है वो लीवर उसको अनकंजुगेटेड से कंजुगेट करता है। क्यों करता है? क्योंकि अनकंजुगेटेड वाटर सॉल्यूबल नहीं होता, अनकंजुगेटेड बिलीरुबिन पानी में नहीं घुलेगा, और जब तक वो पानी में नहीं घुलेगा, आपको पता है वो बेस्ट प्रोडक्ट है, वो हमको पॉटी से बाहर निकालना है, तब तक वो बाइल के अंदर मिलके डिओडिनम से होता हुआ आंतों में नहीं आएगा और पोटी से नहीं निकलेगा। समझ रहे हो? तो आरबीसी टूटा, बिलीरुबिन निकला, लीवर ने उस बिलीरुबिन को अनकंजुगेटेड से कंजुगेट करा, कंजुगेट करने के बाद वो बिलीरुबिन कैसा हो जाता है, वाटर सॉल्यूबल हो जाएगा। वो वो वाटर सॉल्यूबल होके उसको बाइल डक्ट से हमारे अंदर छोड़ दिया जाता है डिओडिनम में, और वो पोटी के रास्ते से निकल जाता है। अब खुजली कब होती है? एक जॉइंडिस में खुजली कब होती है? ऑब्स्ट्रक्टिव जॉइंडिस में खुजली होती है। पोस्ट हिपैटिक जॉइंडिस मतलब, अब ये हिपैटिक का एग्जांपल दिखाया, पोस्ट हिपैटिक मतलब वो जो डिओडिनम पे एम्पुला ऑफ वेटर होता है ना, जहाँ पे ये पूरी बाइल वाइल डक्ट आके खुलती है, बाइल को लेके आती है सेकंड पार्ट ऑफ डिओडिनम में, जब वहां पे सूजन आ जाएगी तो वो एम्पुला ऑफ वेटर ब्लॉक हो जाएगा, और जब वो ब्लॉक हो जाएगा तो ये अब, क्योंकि अब ये बाइल जो है वो लीवर से आंतों में तो आ नहीं रहा है, तो वो लीवर के अंदर ओवरफ्लो होगा और ब्लड में आएगा। और when ever the conjugated bilirubin का लेवल ब्लड में बढ़ता है तो पीलिया होता है, और वही कंजुगेटेड बिलीरुबिन खुजली पैदा करता है। तो अगर मैंने डोलिकोस को पढ़ते वक्त उसका कोरिलेशन यहां से बिठा दिया कि Dolichos is a very good medicine for what, obstructive jaundice associated with the skin itching due to the raised bilirubin in the blood. हम सब जानते हैं पीलिया के पेशेंट को खुजली चलती है जब वो obstructive jaundice, post hepatic jaundice का केस होता है, उसके अंदर उसको खुजली चलती है। तो अगर मेरे को ये रिलेशन यहाँ पे पता है प्रॉपरली, मतलब ट्राई टू कोरिलेट, यहाँ पे ड्रग पिक्चर मतलब डोलिकोस के ड्रग पिक्चर को मैं डिजीज पिक्चर मतलब जॉइंडिस को ढंग से पढ़ लूँ अगर और उसको कोरिलेट करूँ, तो मैं मेरी अंडरस्टैंडिंग डोलिकोस के बारे में जो है आज की तारीख में है वो मैं मरते दम तक नहीं भूलूंगा। और दूसरी चीज़, क्योंकि मेरे को ये डिजीज पिक्चर पता था जॉइंडिस का कि what is hepatic, pre hepatic and post hepatic jaundice, और इन तीनों के लक्षण अलग अलग क्या हैं, तो मैं तुरंत समझ गया कि पोस्ट हिपैटिक जॉइंडिस की एक इंपॉर्टेंट दवा है डोलिकोस।
तो ये मेरी बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए भी मेरे को मदद करेगा। दूसरा एग्जाम्पल, एक और छोटा सा एग्जाम्पल दूंगा। आप आयोडम का ड्रग पिक्चर और हाइपरथायरॉयडिज्म का ड्रग पिक्चर पढ़ लेना, आपको ये पॉइंट बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा। अगर किसी ने हाइपरथायरॉयडिज्म पढ़ा है और उसको मैं आयोडम का ड्रग पिक्चर पढ़ाऊंगा तो उसको बिल्कुल भी नहीं लगेगा कि मैं आयोडम का ड्रग पिक्चर पढ़ रहा हूँ, वो सीधे सीधे उसको यही लगेगा कि ये तो सारे सिम्टम्स हाइपरथायरॉयडिज्म के हैं। तो ये एक, एक एग्जाम्पल है कि किस तरह से ड्रग पिक्चर और डिजीज पिक्चर का कोरिलेशन अगर हम बिठा लें तो हमारी materia medica की अंडरस्टैंडिंग कितनी बेटर हो जाती है, ठीक है ना। अब दोस्तों वीडियो को बहुत ज़्यादा लंबा ना करते हुए हम अगले पॉइंट के ऊपर जाते हैं, which is repolish your knowledge of allied subject with study of materia medica as physiology, anatomy and PM. ये जो मैंने आपको लास्ट पॉइंट बताया था कि आप ड्रग पिक्चर और डिजीज पिक्चर जो अलाइड में पढ़ाया गया है उसको materia medica के ड्रग पिक्चर से आप कोरिलेट करें। देखिए हर मेडिसिन में नहीं होगा, पर ज़्यादातर मेडिसिन में ये होगा, क्योंकि जितनी भी क्लिनिकल मेडिसिन है ना उसमें सीधी सीधी सी कोई ना कोई बीमारी बताते हैं, और आप देखोगे कि गौर से ड्रग पिक्चर डिजीज पिक्चर एकदम कोरिलेट करेगा। तो ये अगला पॉइंट उसी से संबंधित है। भाई साहब बिना अलाइड के नॉलेज के आप कभी भी अच्छे होम्योपैथ नहीं बन पाओगे। और इसका एक बहुत बड़ा सबूत मैं आपको बताता हूँ कि जितने भी लोग अच्छे होम्योपैथ थे वो सब पहले एलोपैथिक प्रैक्टिशनर्स हुआ करते थे। केंट, क्लार्क, बॉनिंगहॉसन, ये ज़्यादातर कि आप अगर इनकी बायोग्राफी पढ़ोगे तो मोस्ट ऑफ देम जो सबसे अच्छे पाइनियर्स हैं वो सब एलोपैथी का नॉलेज बहुत अच्छा था उनको। उनको modus operandi of body, anatomy, physiology के बारे में वो बहुत अच्छा जानते थे। That is why they were able to be a good homeopath. और मैं भी अपने आप को अच्छा होम्योपैथ मानता हूँ, पूरी दुनिया मुझे मानती है। और उसका सबसे इम्पॉर्टेंट और एक ही कारण है कि मेरा अलाइड का नॉलेज शुरू से बहुत अच्छा था। मैं अलाइड सब्जेक्टों से शुरू से बहुत प्यार करता था और उसी प्यार की वजह से मुझे homeopathy पढ़ने में बिल्कुल भी कठिनाई नहीं गई, क्योंकि मैं अलाइड का मैं अच्छे से समझता था। मैं अलाइड के अंदर हर एक चीज़ मेरे को समझ में आती थी, ठीक है ना। जब भी कोई मसल के अंदर, कोई भी मेडिसिन के अंदर इंटरकोस्टल स्पेस में रूमेटिज्म की बात होती थी, जैसे कि ब्राइनिया में होती है, आर्निका में होती है, रेनेनकुलस बल्ब में होती है, तो वहाँ पे जो पेन होता था उससे मैं समझता था कि यार जो भी लफड़ा है इंटरकोस्टल मसल्स के बीच में है। तो अगला पॉइंट यही है कि भाई साहब एक अच्छी materia medica की स्टडी के पहले रीपॉलिश कर लीजिए अपने नॉलेज ऑफ एलाइड सब्जेक्ट को, जिसमें anatomy, physiology, practice of medicine वगैरह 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 बहुत सारी चीज़ें होती हैं, है ना। तो जब तक आप इस चीज़ को आप अच्छे से पॉलिश नहीं करेंगे नॉलेज को, तब तक आपको नहीं समझ में आएगा कि हमको किस तरह से पढ़ना है। दोस्तों अब मैं ले जाता हूँ आपको आखिरी पॉइंट पे, मे बी प्रॉबेबली आखिरी पॉइंट पे, आखिरी से नहीं सेकंड लास्ट है, सेकंड लास्ट है, है ना।
Do not try to learn a medicine in the single sitting and from a single or few book. एक मेडिसिन को सिंगल सिटिंग में कभी भी याद करने की कोशिश मत करो, और सिंगल किताब से तो कतई नहीं, या कुछ गिनती की छोटी-छोटी किताबों से एक मेडिसिन को पढ़ने की कोशिश मत करिए, कुछ हासिल होगा नहीं। मैंने कई वीडियो में बोला है, सल्फर, कलकेरिया कार्ब, लाइकोपोडियम जैसी मेडिसिन को मैंने दो दो, डेढ़ डेढ़, दो दो महीने पढ़ा है। मैंने दो महीने लगातार लाइकोपोडियम को पढ़ा है, क्योंकि वो इतनी बड़ी दवा है, अगर मैं छः आठ किताबों से भी पढ़ रहा था तो वो ख़त्म ही नहीं हो रही थी, ठीक है ना। तो इसलिए कभी भी एक मेडिसिन को एक सिटिंग के अंदर एक किताब से पढ़ने की गलती कृपया ना करें, आपको कुछ समझ में नहीं आएगा। एक मेडिसिन को पढ़ना, समझना, रियलाइज़ करना, ये बहुत मतलब कठिन काम है, इसमें बहुत टाइम लगता है। आप बिल्कुल ये मत सोचो कि मैं अभी छः घंटे में एक मेडिसिन निपटा दूंगा, नहीं निपटाओगे आप। मेडिसिन आपको निपटा देगी, आप मेडिसिन नहीं निपटा पाओगे, ये याद रखना है, ठीक है। अगला point, feel the medicine. It is most important to understand the patient condition. दोस्तों मेडिसिन को फील करो, ये बहुत इंपॉर्टेंट मैं बात बोल रहा हूँ। और जब तक आप मेडिसिन को फील नहीं करोगे ना, आप ये समझ लेना आपने पढ़ा ही नहीं materia medica उतने अच्छे से। आपने कितनी रट लो, कितनी समझ लो, कितनी मेमोराइज कर लो, उसको फील करना पड़ेगा। मतलब sore lame bruised feeling all over the body as if beaten, arnica में लिखा है ना ये, sore lame bruised feeling all over the body as if beaten, मतलब किसी को लट्ठों से मारा गया हो बहुत ज़्यादा, और उसके बाद जैसा दर्द नहीं होता आने वाले दो तीन दिन तक, वैसे दर्द की एक आर्निका दवा जो जनरली इंजुरी के बाद होता है। तो मेरे को ये चीज़ फील करनी पड़ेगी। मैं जब तक इसको मानसिक रूप से मैं फील नहीं करूँगा ना, तो मैं नहीं समझ पाऊँगा। रूमेटिक पेन जो होते हैं वो materia medica और repertory में टीयरिंग पेन बताए गए हैं, तो मेरे को टीयरिंग पेन समझना पड़ेगा कि what is the difference between the soreness, tearing pain, stitching pain, burning pain, इनके बीच में फ़र्क क्या होता है। तो मेरे को अपने ऊपर एक, एक अप्लाई करके मेरे को, क्योंकि देखो मैं एक माध्यम हूँ, वो रहा पेशेंट, वो रही materia medica. मैंने materia medica पढ़ी, पेशेंट मेरे पास आया, अब पेशेंट जो बोल रहा है उसको अंडरस्टैंड करने के लिए मेरे को materia medica की लाइनों को फील करना पड़ेगा, तभी मैं उसकी बातों को वंस इन अ वाइल बिल्कुल खटाक से समझ जाऊंगा, अच्छा बेटा ये हो रहा है तेरे को। तो अब मैं उम्मीद कर रहा हूँ आप समझे मेरे इस बात को। And the last one, understand the pace of the medicine as short, long और डीप। दोस्तों अब इसके ऊपर मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगा, है ना, कि क्या होता है pace of the medicine. Medicine के पेस को बीमारी के पेस से मिलाया जाता है। खैर वो एक अलग टॉपिक है और अगला वीडियो उसी पे आने वाला है, तो आप उसमें देख लीजिएगा, वो भी इसी प्लेलिस्ट का पार्ट होगा कि how to study materia medica. तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ अगर आप इस वीडियो में बताए गए 14-15 पॉइंटों का अनुसरण करेंगे और एक ड्रग पिक्चर को, मान लीजिए आप बोरिक पढ़ रहे हैं तो बोरिक की लाइनों को, बस लाइनों को अलग करके इन अलग-अलग सेक्टर में डाल दीजिए कि अगर कोई दवा का ये काम यहाँ पे होता है तो उसको स्फीयर ऑफ एक्शन में डाल दीजिए, क्या एक्शन हो रहा है उसको एक अलग पॉइंट बना लीजिए, उसका मायस्मेटिक एफिनिटी क्या है, उसकी कॉन्स्टिट्यूशनल एफिनिटी क्या है, और ये जितने भी पॉइंट मैंने बताया, अगर आप इस मेथडोलॉजी से एक materia medica की एक मेडिसिन को पढ़ोगे तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपका जो कॉम्प्रिहेंशन ऑफ मेडिसिन होगा वो आपके पहले के नॉन मेथडोलॉजिकल प्रोसीजर से पढ़ने से ज़्यादा अच्छा आपका कॉम्प्रिहेंशन होगा। आपको यह वीडियो कैसा लगा, क्या ये आपके काम आया, आया तो कितना आया, नहीं आया तो क्यों नहीं आया, ये प्लीज़ कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए। और वीडियो काफ़ी लंबा हो गया है तो दोस्तों आज तक आज के लिए इतना ही। बहुत जल्द आपसे अगली वीडियो में मुलाकात होती है, तब तक नमस्कार।